अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में इस लेस का और इस पाइपिंग का इस्तेमाल करते हुए हम दामन के लिए बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। इन दोनों को मैं एक साथ यूज़ करूँगी। आप दामन के ऊपर, स्लीव के ऊपर और दुपट्टे के पल्लू के ऊपर भी इसको इस तरह से स्टिच कर सकते हो। सबसे पहले लेस को हम इस तरह से दामन के ऊपर इस तरह से उल्टा करके रखेंगे। जितना हिस्सा आपने सिलाई में दबाना हो उस हिसाब से आपने इसको सेट करना है। अब इस तरह से आपने किनारी की इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। अब यहाँ पर जी देखें, स्टिच होने के बाद ये कुछ इस तरह से नज़र आएगी। अब इसी तरह से हम इस सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ पर जी देखें, पाइपिंग को आपने बैक साइड की तरफ फोल्ड कर लेना है। उसके बाद देखें कुछ इस तरह से नज़र आएगी। अब यहाँ पे हम इसको पहले अच्छे से आयरन कर लेंगे ताकि ये डिज़ाइन इस तरह से नज़र आए। उसके बाद जी ये मेरे पास दूसरी लेस है, इसको हमने इस पाइपिंग की जो किनारी है इसके बिल्कुल नीचे हमने इसको रखना है। अब जो दूसरी लेस है उसका हमने थोड़ा सा हिस्सा अंदर की तरफ दबाना है, ज़्यादा डिज़ाइन को हमने अंदर की तरफ नहीं करना। तो जो पाइपिंग के आगे डिज़ाइन बनी हुई है बस उसी के साथ जो है वो मैं इस नीचे वाली लेस को स्टिच कर लूँगी इस तरह से। इस तरह से हम इसको सेट करते हुए जाएंगे और सिलाई करते हुए जाएंगे। अब जितनी चौड़ी लेस होगी उस हिसाब से आपने इसको इस तरह से सेट करते हुए सिलाई करते हुए जाना है। अब यहाँ पर जी देखें बैक साइड से कुछ इस तरह से ये लेस नज़र आएगी। तो देखें जी इस तरह से ये हमारी लेस जो है वो स्टिच हो चुकी है। अब बैक साइड की तरफ जो पाइपिंग हमने फोल्ड की थी उसको भी हमने कपड़े को यानी अंदर की तरफ दबाते हुए इसको भी हमने सिलाई कर लेना है। तो इस तरह से जी देखें हमने दामन को कंप्लीट कर लिया है और पाइपिंग और लेस को हमने इसी मेथड के साथ स्लीव के ऊपर भी स्टिच कर लिया है। अब सिंपल जो है वो हम स्लीव की फिटिंग कर लेंगे। तो जी आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।